हाई फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल फ्रेंट्स आज मैं आपको बच्चे और बड़ों के लिए चार परकार के अलग-अलग साइज के मास्क बनाना बता रही हूँ इसमें हम स्माल, मेडियम, लोंग और एक्स्टा लोंग साइज के मास्क बनाएंगे पहले हम इसकी ड्राफ्टिंग करेंगे, ड्राफ्टिंग करने के लिए यह हम ले रहे हैं एक्सल वाला 6.5 इंच पे मैंने इसमें मार्किंग किया है एक साइड में और यहां अपर डारेक्शन में भी हम 6.5 इंच पे मार्किंग करेंगी अब यह हम 6.5 का स्क्वेर बना लेते हैं इस तरीके से आप बिल्कुल छोटे बाच्चे मिडल एज और एडल्ट सब के लिए बना सकते हैं यहाँ पर मैं सेंटर में मार्किंग कर रही हूँ अब इसका जो 20 का हिस्सा रहेगा वो 3.5 इंच रहेगा और आगे की साइड में हम इसको ऐसे तिर्चा मिला देंगे दोनों साइडों में यहाँ पर 1.5 इंच दूसरी साइड में भी 1.5 इंच जिरो पॉइंट फाइब और इसको ऐसे मिला देंगे यह हो गया है हमारा एक्सल साइज पहले कटिंग बता रही हूं मैं आपको अब यहाँ से फिर 1.5 इंच कम करेंगे दोनों साइड में यह बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना रही हूं और अच्छे से फिट आ भी जाता है तो इधर भी मैंने 1.5 इंच कम किया है इधर फिर से हम लाइन खीचेंगे सीधा और इसको यहाँ पर मिला देंगे अब जो आगे वाला साइड है उस में से हमें इसको और संकरा नहीं करना है सेंटर में से भी 0.5 इंच इसको ऐसे मिला लेंगे तो यह हो गई है हमारी लॉंग की ड्राफ्टिंग अब करते हैं मीडियम की यहाँ पर यह 1.5 से थोड़ा सब कम हमने यहाँ पर लिया है सभी साइडों में और इसको भी ऐसे सामने से राउंड में मिला देंगे और यह वाला सीधा लाइन मिला देंगे इस परकार से हमारी हो जाएगी आगे मिलाएंगे इसको मीडियम साइज के मास्की ड्राफ्टिंग और अब हम करते हैं स्मॉल साइज की स्मॉल साइज की करने के लिए भी हमें 0.5 से कुछ कम यहाँ पर किया है और आगे से भी सको छोटा करेंगे यह बिल्कुल पांच साल तक के जो बच्चे रहते हैं उनके लिए हम करेंगे इसके बाद जो है इमीडियम वाला आता है यह पांच साल से लेके दस साल तक के बच्चों को आता है लोंग उससे बड़ों को और एक्सल जो थोड़ा सा फेस से जिसका हैवी रहता है उनके लिए हैं और अब इसको आप यहां से कट करके कपड़े पर रख लेंगे और जिस भी साइस का आपको मास कट करना है उसकी ड्राफ्टिंग के हिसाब से यहां पर कपड़े पर कटिंग करेंगे और सिलाई कर लेंगे